आज हम एक ऐसे व्यक्ति की बात कर रहे हैं जो राजनिती में रहते हुए विराजनिती का शिकार नय होकर एक सच्चे सिभाई की तरह अपनी जिम्मेवारी निभा रहे हैं हर्याणा के मुख्य मंतरी के तीन दिवस्तिया जन समबात कार्यकर्म के दोरान हलाकि भारते जनता पार्टी के काफी कार्यकर्ता एमम नेता हर्याणा के मुख्य मंतरी से दूरी बनाए हुए है लेकिन अपनी जिम्मेवारी को बुखूबी तरीके से निभाते हुए कपिल सोनी ने हर्यान के मुख्य मंत्री के कार्य कर्म की पलपल की कवरेज करने का काम किया और वहीं पत्रकार बंदूओं तक पहुचाने की भी जिम्मेवारी निभाई साथ ही शोशल मीडिया के माध्यम से हर्याना के मुख्य मंत्री के कार्य करम का सफलता पूर्वक परचार करने में अपनी भूमिका निभाते हुए दिखाई दिये कपिल सोनी जवैलरी की विवसाये से जुड़े हुए हैं लेकिन हर्यानक के मुख्यमंत्री के तीन दिवस्ते दोरे के दोरान अपनी दिन चर्या से समय निकाल कर पार्टी द्वारा दी गई जिम्मेवारी को निभाते हुए नजराई जिसकी चर्चा हर जगा हो रही है कपिल सोनी काफी लंबे समय से मीडिया प्रभारी के तोर पर अ जिम्मेवारी निभा रहे हैं और साथ में लोक्सवा मीडिया प्रभारी सिर्चा नगर प्रथम कपिल सोनी ने अपने बूत नंबर पच्चास से बाचपा को कभी भी नहीं हारने दिया चाहे वो लोक्स बचना हो या विधान सबचना सिर्चा जिला में जब भी भारते जं पूरानी सन्स्था श्रंकार शंग के वर्तमान में पर्देश विवाध्यक्ष की नात欸 अपनी स्हेमाइग्स अपने समाज के सथ कपिल सोनी भारते जिंदा पार्ति परृव जिलाद्यक्ष चातीन्द्र सिंध के साथ में भी मीडिया प्रभारी के तोर पर जिम्मेवारी निभा रहे थे तो आज वर्तमन में अदित्यत देविलाल जो की वर्तमन में जिलाद देक्षे महाली में बने मार्केट कमेटी बोर्ड के चीयर्मेन के साथ बारते जंता पार्टी के सच्चे सिभाई के नते जिम्मेवारी न बजलते समय के साथ शोशल मीडिया में करेर्ट पत्रकारों के साथ भी मिलन सार ताल में रखकर सरकार के नीतियों को पत्रकारों के माध्यम से आमजन तक समय समय पर परचार करवाते रहते हैं इमानदारी निश्चावान एम अपनी जिम्मेवारी को बहुँ भी तरीके से निभाने वाले कपिल सौनी को भी पार्टी विशेश सम्मान देती है और सिर्शा के पतरकार ही नहीं बलकि हर्याना के पतरकार भी उने सम्मान देते हैं भारते जन्ता पाटी एक ऐसे सथी सिपाई को विशेश धान देती रहती है और वह दिन दूर नहीं जब कपिल सोनी जिला के मीडिया परभारी के साथ सत्परदेश की बड़ी जिम्मेदारी के रूप में दिखाई देंगे